how to install car carrier trailer mode guys welcome back to another video and बिना किसी दे लेगे guys शुरू करते हैं so guys आज मैं आपको बताने वादा हूँ car carrier trailer mode को कैसे install करते है it is a very nice mode जिसमें आप यहापे photos में देख सकता आप car को carry कर सकता अगर आप कोई storyline mission बना रहे हो तो उसमें यह mode काफी काम आएगा आपको guys 100% बहुत काम आए क्योंकि मैंने खुद ने इस mode को कही बार use किया है तो इस mode को run करने के लिए guys हमें requirements चाहिए होगे latest version of script hook 5 community script hook 5 चाहिए होगा तो इसका भी latest version Microsoft C++ Distributable Visual Studio 2013 यह आपको Microsoft website पे मिल जाएगा और यह भी आपको Microsoft website पे मिल जाएगा framework 4.5.2 अभी हमको script hook 5 और community script hook 5 को हमें download करना पड़ेगा पहले तो इसको हमें यहाँ पर download करें यह देको script hook 5 है अपना 2628.2 का version वारा है तो हमें इसको हमें यहाँ से download करने होगा आप यहाँ पर AB software development की page पर आ जाओगे and then what you have to do यहाँ पर अगर आप आगे तापको यहाँ पर ब्लू करकर download बटन दिख रहोगा उसका प्लिक करना है तो यहाँ पर आपका download का आ जाएगा option अब कई बार आपको एसा पर्मिशन देना पड़ता है इसको कई बार यह download नहीं होता आपको simply उसके उपर allow कर देना है तो यह download file हो जाएगी अगर आप ऐसा problem face कर रहे हो तो फिर यहाँ से हम लोग community scriptok5 को यहाँ पर download करेंगे एंड देन उसका भी हम लोग यहाँ पर देखो 3.4.0 का अभी का latest version है तो यहाँ से क्रिप्टक 5.net.zip का हम लोग download कर लेंगे यहाँ पर ओके यह हमारा हो गया इसके बार हमको download करना है यह car carrier trailer mode तो इसको भी हम फटा-फट से download कर लेते हैं यह हमारी सारा downloadables हो गया complete अब बारी है installation की यह वाली जो window है यह मेरे gtfi की directory और यह वाली जो window है जहाँ पर मैंने यह सारे mods डाउनलोड किये हुए है अब सबसे पहले हम लोग open करेंगे and then go to the bin folder bin folder के अंदर जाने कवाद आपको simply script hook 5.dll और the input 8.dll इन दोनों को select करके हमें gtfi के main directory के यहाँ पे छोड़ देना है मैंने इसको already कर दिया है मैं इसको replace नहीं करूंगा it is simply आपको ऐसे इंस्टॉल करना रहता है तब यहाँ पर इंस्टॉल करने कवाद आपको इस फाइल को जबद नहीं परते हो डिलेट मार दीजिए go to script hook 5.net के अंदर जाना है हमको और यह सारी फाइल्स को अब अपने को लाइसेंस और रेडिमी को select नहीं करना उसके इंस्टॉल फोल्डर को open करना है इसके अंदर scripts folder को open करना है और यह जो scripts वारा जो है folder इसको मैं simply यहाँ पर click and drag कर देना है तो देखों यहाँ पर अलग सी script folder बन गया अगर आपके पास already scripts folder है तो आपको simply यह जो तीन चीज़े है इसको scripts folder के अंदर डाल देना है that's easy तो चलो हमारा यहाँ पर installation complete हो चुका है let's go head into the game और वहाँ पर जाके हम लोग देखते हैं कि guys हमारा game mod चल रहा है यानी क्योंकि यह मेरा Epic Games वारा version है let's go head and find it out so guys अभी हम लोग आ चुके है GTA 5 के अंदर guys सबसे पहले तो उस ट्वेलर को हमें spawn करना है guys सबसे पहले आपको press करना है shift और B दोनों साथ में press करना है यहाँ पे छोटा सा एक menu आजाएगा आपके सामने और यहाँ आपको simply एक truck spawn करना है जो चाहिए हो इससे हमको arrow keys से हमें इ पेलर के साथ attached अभी हमें क्या करना है अभी हम क्या कर सकते हैं सबसे पहले तो ना हमको यह पीछा वाला रेम जालना पड़ाएगा तो यहाँ पर देखो हमारा यह जो पीछा वाला रेम खुल गया अब मैं गाड़ी उपर जो डालनी हो तो मैं यहाँ पर डेक कर देना का फ तो हम यहाँ पर सोच दो मैं तीन गाड़िया स्पाउन कर लूँ ओके तो गैस मैं यहाँ पर इन गाड़ियों को चड़ाओंगा उपर की बाजू तो दीरे-दीरे मैं इनको लेवल अप करूंगा एंड यहाँ पर सॉरी गाइस ड्राइविंग इतनी अच्छी नहीं है तो आप लोग समझी सकते हो गाइस कैसा ही करूंगा मैं यहाँ पर इसको लेवल कर लिया बट गाड़ी हिलने के चांस बहुत है तो हमको सिंपली क्या करना है शिफ्ट और भी फिस से प्रेस करना है अ ऐसे करके मैंने एक और गारी में अटेच कर देता हूं चलो दो ही गारी अटेच करता हूं इसको पुरा फिल अप कर देता हूं उसके बाद हम लोग इस वीडियो को कंटीन्यू करेंगे ठीक है वैसे आपको लोकेशन पता चली गए होगे कौनसी कौनसी लोकेशन पर हमको गाडिया डालनी है तो मैं एक और गाड़ी आपको डालके दिखा देता हूं जैसे कि हम लोग टॉप डैक में मिडल में यह गाड़ी डालने वाले ठीक है तो यह मैं बता देता हूं लोग इसको टॉप पे चले जाते हैं एंड बोड़ा सा वैधर यह अच्छा नहीं है तो गाड़िया भर देता हूं उपर आला हो गया टॉप नीचे आला हो गया लोवर सिंपल सो गाइस यहां पर देख सकते हो मैंने तीन गाड़ियों को अटेच करती है वैं सिंपली हमें इस टॉप डैक को उपर लेने के लिए शिफ्ट और ब्रेस करना है एंड देन लोवर स्ल अच्छी तरीके से सेट कर दी है और गाइस जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो मेरी तीनों की तीनों वहिकल्स यहाँ पे छे की छे वहिकल्स मेरी यहाँ पे अटाइच हो चुकिया इस ट्वेलर से अब मैं सिंप्ली इस रैम को बंद करना है तो शिफ्ट और भी फिर से हम लोग प्रेस करेंगे थोड़ा स से उठाना खोने दो एंडेन आप कुछ आपने ट्वेलर के अंदर जाके बैठके थोड़ा सा गूमो और राइट गाइस तमारे यहाँ पे ट्वेलर सब्सेस्पुली अपना जो रैम फे ऊपर आ चुक है थोड़ा सा टाइम लग उस पर कोई बात नहीं तो गाइस यहाँ आप देख सकते हूँ मैं पूरी गारी चलाओंगा और आप देक सकते हुए निक को कोई प्रोब्लेम नहीं आ रहा सचैसरे आप समच सकते हैं कर आप धियान मॉड हमारा सुक्सेश फुली मॉड है उस Все के साथ अगर आपको यह वाला वीडियो पसंद आया हो तो गाइस भर करना गाइस 50 लाइक का में एम डार रहा हूं and also guys do subscribe to the channel comment करके बता हो अगर आपको यह mod चला या नहीं या आपको आगे कौन से mods लेखने हो भी आप comment करके बता सकते हो and also अगर आपको किसी भी चीज़ का मिले को contact करना है ता आप मिले को contact कर सकते हो on my Instagram अगर आपको इस वीडियो से कोई भी प्रॉब्लेम होता है मैं आपको contact details मैंने देही दिये ता आपको contact कर सकते हो तो इसके साथ मिलते हैं next video अगर तब तक stay safe and take care अगर आपको